खबर जोदपुर से जोदपुर कमेशनर के थबूकड़ा गाउं में एक दिल दहला देने वाली खटना सामने आई है जहां चरवाहे की हत्या कर उसकी पहचान छुपाने के लिए उसे जलाने की कोशिश की गई परीजनों ने हत्यारों को गिरफतार करने की मांग को लेकर शव उठाने से मना कर दिया मोचरी में लोगों की भारी भीर जमा है पुलीस के दूसर सूचना में लेकि थबूकड़ा व लोड़ी पंडिक जी के बाद बीच में एक अधहर का शव पड़ा है इस पर पुलीस टीम ने तुरंत मौके पर पहुँच शव की शिनाकत का प्रयास किया बाद में शव की पहचान थबुकड़ा निवासी भलाराम को तुरिस सुन्दर राम के रूप में भी भलाराम शेक्तर में बेड़ बकरी चराने का काम करता था रोजाना के समार वहकल भी अपरी भेड़ बकरीयों को लेकर चराने के लिए निकला लेकिन लौटकर गहर नहीं आया परीजिनों का कहना है कि कुछ लोगों के सुन्सान इलाके से पहले भलाराम का अपरण किया उसके बाद मार पीट कर उसकी हत्या कर दी गई हत्या करने के बाद शवक को गायब करने के उगदेशे से हत्यारों ने शवक को जलाने का प्रयास किया लेकिन कामयाब नहीं हो पाए वे अज़ले शवक को छोड़ गए भाग गए परीजिनों के अनुसार शवक पर कई जगे गहरे घाव वचोट के निशान है वाला नाम की हत्या का समाचार मिलते ही आज महात्मा गांधी अस्पताल की मोर्चरी में गाउं के लोग एककत्र होना शुरू हो गए वड़ी संक्या में ग्रामेंड एककत्र हैं और वो हत्यारे को गिरफतार करने की मांग पर अड़े हुए हैं उन्होंने पुलीस से साफ कह दिया कि हत्यारों के गिरफतारी के बाद ही शब को उठाया जाएगा S.E.P. राजेंदर दिवाकर ने बताया कि परीजनों की मांग पर हुआ ये मुकदमा दर्ज कर जाच कर शुरू कर दी है और पोस्मार्टम के बाद शब परीजनों को सौपा है कर दो कर दो कि हमारे समाज का जो राव समाज का बलाराम राव जो रोज की तरह गरीब आद भी अपने रोजगार के लिए बग्रिया चराने खेट में गया था साम तक जब वापस नहीं पहुचा तो घरवलों को दूर्टी दूर्टी जाया हुआ गए तो उनकी मर्थ बोड़ी पड़ी पड़ीती है अब उस इस्तित के अंदर पता चलता है कि उसकी अत्या की गई है हम समाज बंदू यहां किटे हुए हमारी एक ही मांग है कि जल्दी से जल्दी हतिया का मुदमा देज कर आरोप्यों को सिगर ग्रिप्दार करें और फससन हमारी मदिद करें गरीब परिवार को न्याय दिले उचीत में हुजा दिले शरीर में फोटो के असाब से खेट में अगर वड़ी पड़ी है तो वो जल्ली हुए ताई पीस्तति में पड़ी है तो वो क्या अंदास लगा सकते है कि वो उसकी अत्याई हुए है और क्या हो सकती है मरनां गोपाल रावरा ठोड़ यह कल साम को मैं इतला मिली थी टेलीफॉन पर कि अपने लोडी पंडीजी से थबूपड़ा जाने वाले रस्ते पे एक बुजूर्ग व्यक्ति बकरियां चराने देवा था जिसकी देड़ बोड़ी वहां तो मिली है तो हमने उसके बाद ना मोके पर पहुंच के सभी अप्सरों ने DCP साहब ADCP साहब ACP साहब ने मोका मुएना किया FSL से रात में मोके क कारवाई करवा के और हत्या का मुकदमा दर्ज किया है और अभी यहां बोड से पोस्ट मार्टम करवा रहे हैं नहीं हत्यार वगेरा कुछ नहीं मिले